ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय माता जी। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे शारदीय नवरात्रि 2024। शारदीय नवरात्रि 2024 कब से शुरू हो रहा है और कब समाप्त हो रहा है, कलश का स्थापना करने का शुभ मुहूर्त क्या होगा और अष्टमी और महानवमी का पर्व हम किस दिन मनाएंगे, दशहरा यानी विजयदशमी का त्यौहार हम कब मनाएंगे, यह संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होगी। दोस्तों, जैसा कि जानते हैं, Navratri में अष्टमी और नवमी तिथि का बहुत ही महत्व होता है। दशहरा हम उसके अगले दिन मनाते हैं और शारदीय नवरात्रि की संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होगी। माता की सवारी इस साल क्या होने वाली है, व्रत का पारण हम किस दिन करेंगे, यह सब जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होगी। जैसा कि आप जानते हैं, Navratri में माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा आराधना हम करते हैं और नौ दिनों में माँ को अलग-अलग भोग भी हम अर्पित करते हैं। और इन नौ दिनों में अनेकों उपाय हम करते हैं कि माँ को हम प्रसन्न कर सकें और माँ की कृपा हमारे ऊपर बरसती रहे। तो दोस्तों, आइए वीडियो को शुरू करते हैं। शारदीय नवरात्रि यानी कि शारदीय नवरात्रि पितृपक्ष के अगले दिन से Navratri की शुरुआत हो जाती है। साल में, पूरे साल में चार बार Navratri पड़ती है। चैत्र Navratri, शारदीय नवरात्रि और दो गुप्त Navratri पड़ती है, जो कि आषाढ़ मास में और माघ मास में मनाया जाता है। लेकिन चैत्र और नौ चैत्र Navratri और शारदीय नवरात्रि का विशेष महत्व होता है। तो दोस्तों, इस साल महाअष्टमी और नवमी तिथि कब पड़ रही है और अष्टमी और नवमी तिथि को नौ कन्याओं को भोजन कराया जाता है, हवन किया जाता है और उसके अगले दिन हम दशहरा का त्यौहार मनाते हैं। तो दोस्तों, तीन अक्टूबर को सुबह बारह बजकर अट्ठारह मिनट से तीन अक्टूबर को सुबह बारह बजकर अट्ठारह मिनट दिन गुरुवार से प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो रही है और प्रतिपदा तिथि की समाप्ति चार अक्टूबर को प्रातःकाल दो बजकर अंठावन मिनट दिन शुक्रवार को समाप्त हो रही है। तो हमें कलश का स्थापना कब करना चाहिए? तो दोस्तों, आइए जानते हैं कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या है। तीन अक्टूबर को सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट से और सात बजकर बाईस मिनट तक, यह बहुत ही शुभ मुहूर्त है। इस समय हम कलश का स्थापना कर सकते हैं। हमें कुल अवधि एक घंटा छः मिनट प्राप्त हो रही है। अगर इस समय हम कलश का स्थापना नहीं कर सकते तो हमें दोपहर में अभिजीत मुहूर्त में कर लेना चाहिए। तीन अक्टूबर को दोपहर में ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से और बारह बजकर तैंतीस मिनट तक कलश स्थापना का अभिजीत मुहूर्त है। यह कुल अवधि हमें सैंतालीस मिनट का मिल रहा है। इस समय हमें कलश स्थापना कर लेना चाहिए। Navratri इस साल पूरे नौ दिनों की होने वाली है। कोई भी दिन का क्षय इस साल नहीं है। तीन अक्टूबर से लेकर के और ग्यारह अक्टूबर तक Navratri रहेगी। तो आइए जानते हैं इस दिन Navratri में पहले दिन से लेकर के और नौवें दिन तक माँ के किस स्वरूप की हम पूजा आराधना करेंगे। दोस्तों, Navratri में यानी तीन अक्टूबर को प्रतिपदा तिथि शुरू हो रही है। पहले दिन माँ शैलपुत्री को की पूजा आराधना हम करेंगे या और दूसरे दिन यानी चार तारीख दिन शुक्रवार को माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा आराधना हम करेंगे। और तीसरे दिन यानी पाँच तारीख को, पाँच अक्टूबर को माँ चंद्रघंटा की पूजा आराधना हम करेंगे। चौथे दिन यानी छः अक्टूबर को दिन रविवार पड़ रहा है, उस दिन माँ कुष्मांडा की पूजा आराधना करेंगे। पांचवें दिन यानी सात तारीख को स्कंद माता की पूजा आराधना करेंगे और छठवें दिन यानी आठ तारीख को माता कात्यायनी की पूजा आराधना करेंगे। सातवें दिन यानी माँ के सातवें स्वरूप माँ काल रात्रि की पूजा आराधना करेंगे नौ अक्टूबर को। और आठवें दिन यानी अष्टमी तिथि को महागौरी की पूजा की की जाएगी। आठवें दिन यानी दस अक्टूबर को अष्टमी तिथि पड़ रही है और नौवें दिन ग्यारह अक्टूबर को माँ सिद्धिदात्री की पूजा आराधना करेंगे। नौवां दिन यानी नौवीं तिथि जो है ग्यारह अक्टूबर को पड़ रही है। इस साल पूरे नौ दिनों का हम व्रत करेंगे और नौ दिनों की पूरी Navratri होने वाली है। महानवमी तिथि का जो पर्व होगा वह ग्यारह अक्टूबर को हम मनाएंगे और दशा दशहरा यानी विजयदशमी का जो त्यौहार होगा वह बारह अक्टूबर को यानी नवमी के अगले दिन हम विजयदशमी का त्यौहार मनाएंगे। माता की सवारी जो है इस साल डोली पर सवार होकर के माँ आ रही हैं। इस साल उनकी सवारी डोली होने वाली है। और जो व्रत का पारण होगा, जो लोग नौ दिनों का व्रत करते हैं वह बारह अक्टूबर को सुबह दस बज के अंठावन मिनट के बाद आप व्रत का पारण कर सकते हैं। तो यह थी कुछ विशेष जानकारी। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।